HTML Tags HTML Tags are like keywords which define that how web browser will format and display the content जैसा हम लोग उसरे programming languages में देखते हैं प्रीडिफाइंड की वर्ड्स हम लोग को मिल जाते हैं तो यहां पर भी हम लोग को html जो है फैसिलिटी पवाइड करता है टैक्स की यहां पर हम लोग प्रीडिफेंट टैक्स बोलते हैं तो वह बहुत सारे मान के चलो तो चार-पांच-जार कीवर्ड के रूप में हम लोगो टैक्स एवलेबल होते हैं तो इस को हम लोग कहां पर यूज कर सकते हैं और टैक्स जो है यह बताता है वेब ब्राउजर को कि जो भी टैक्स है इमेजेस है या फिर जो भी कंटेंट हमने उसमें दिखाना है वेब पेज पर डिस्प्ले कैसे करना है उसको उसके बारे में वह इनफॉर्मेशन देता है वह अब टैक के अंदर यह सारी चीज़ डिफाइन होती है कि वह उस कंटेंट को डिस्प्ले कैसे करेगा इस टीमल कंटेंट होता है और सिंपल स्टैंट होता है तेंगे अगर हम लोग यूज़ करें तो तो स्वेश्चेल कंटेंट होगा और जो जिसमें हम लोग का याँ यूस नहीं कि वैसको हम लोग सिंपल गंटेंट बोलते हैं ट्रिमीन पाइद त्री में पार्ट्स ओपनिंग टैग कॉंटैंट और क्लोजिंग टेग टीन में पार्ट होते हैं इसके ठीक है सबसे पहला होता है ओपनिंग टेग फिर होता है इसके घ्रोजिंग टेग जैसे मान के चलो मैं यहां पर एक यहां पर फॉर्मेटिंग पढ़े तो यहां पर हमने इस टैक को ओपन किया है और इस टैक को क्लोज किया दोनों के बीच में यहां Ệम यहां यहां लोग यहां डालना चाहते वह below दाल सकते हैं तो यहां पर यहां पर टैग हम लोग यूज करेंगे हैं यहां पर टैग में नहीं हो और यहां पर इसक़े में अंदर यहां पर फॉलो कुटे हैं यहां पर फॉलो करते हैं कि यहां पर फॉलो करते हैं किसी पूर्ट अपर अपर जो सिर्फ उपन होते हैं लोते हैं इसको बोलते हैं है सिंगल्ट जैग इसको ह lle दोर्ट नहीं होगा तो इस टाप नहीं तो लोग देखने का तरीका अलग-अलग होता तो हम लोग टाइम उसको देखेंगे कि कौन सा सिंगलटन होता है को ओपनिंग क्लोजिंग होते हैं तो जब वेब ब्राउजर पर रीड करता है मतलब जब हम लोग कोई भी हैस्टीमल डॉक्यमेंट को जब रन करते हैं तो उसके अंदर के जितने भी टैग से वलेबल होते है कि मतलब वो रीड कहां से करना चालू करता है टॉप तो बॉटम मतलब ऊपर से रीड करना चालू करता है मतलब मान के चलो अगर मैं कोई एक जो हमने लाश्ट क्लास में बनाया था तो मैं उसको अगर ओपन करता हूं यहां पर यह हमारा यह हमारा लाश्ट प्रोग्राम था और यह जैसे मैंने इसको वैब डाउजर पे ऊपन करूंगा तो यह क्या करेगा टॉप डॉटम मतलब लाइन नंबर वन से उसको कंपाइल करना चालू करेगा मतलब इसको रेंडर करना चालू करेगा जैसे जैसे लिखा हुआ है उसी पर वो उसको डिस्प्ले करते जाएगा कि तो टॉप टॉप बॉटम में ही यह उमान के चलो एक्जिक्यूट होता है यहां पर हम लोग एक्जिक्यूट वर्ड यूज नहीं करेंगे यहां रेंडर वर्ड यूज होता है ठीक है यहां पर देखो वैने वेब ब्राउजर और लेफ तो राइट यह सको प्रोसेश करते जाते है बताब रूंडर आप इस्टैम्ल है डिफरेंट फॉर्पर्टी जितने भी टैग लोग यहां पर देखेंगे सब की अलग अलग प्र परपर की और यहां पर जोप्रपर्टी कि यहां पर जो प्रॉपर्टी प्राइव लोग यहां पर एट्रिभूट बोलते हैं तेकन्स को मीlen आगर देखांगी चाहरा पाइब देखते हैं एन एस्टीमान फाइल मस्ट हैव सम एसेंशिल टैक्स वेब ब्राउजर कें डिफ्रेंशिट बिट्विन सिंपल टैक्स एंट एक इस्टेमल टैक्स तो यहां पर देखते हैं जो भी हम लोग कोड करेंगे उस्ट क्या रिक्वार्मेंट होती है तो यहां पर देखते हैं ओल एस्टीमेंट मश्चर एंक्लोस विदिन इसब्रेकट्ट इसको लोग उसके लिखेंगे उसको हम लोग इस एंगल ब्रेकेट के अंदर में ही लिखेंग एवरी टाइग इस्टेमल परफॉर्म टिफ्रेंट टास्क हर जो है अपना अलग अलग टास्क प्रफॉर्म कर दिया इफ्योः योइज ऐन ओपन टाइग्स यूण मस्ट्यूस एक लोग नाउनार सब्सक्रण लगतना है तो सब्सक्रण को आपने सी निताइग्स रहें लोग तरोब यहां पर हम लोग शिंटेक्स देख लेते हैं सिंटेक्स में पर ओपनिंग टैग है फिर उसके बीच में इसके बाद यहां पर क्लोजिंग टैग है क्लोज कैसे करेंगे आप लोगों सिंपल एक फॉरवर्ड स्लैश लगाना परता है इस जश्ट यह एंगल बैकेट के बाद में तो यह होजाता है जो हमारा टैग लगाये ह भी करेगा जो हमने इस टैग के बीच में लिखा हुए एक चाहें टेक्स्ट हो इमेज वह ग्राफिक्स वह कुछ भी हो सकता है तो जो भी स्टैक का इफेक्ट होगा वह स्कंटेंट में ही अपना दिखाएगा तो बेसिकली जो भी हम लोगे हां टैग यूस करेंगे वह जन को ए कि अग्सックन का इशांपल लेखते हैं लोग तो यहां पर मैंने सबसे पहले एक ट्स जता क्य जो होता है वह पैरे अग्राफ के विलए सो भी जो होता है बाते हैं एक्ति तो यहां पर ऑपन हुआ है उसके बीच कांटेन्ट लिखे और उसके बाद यहां पर हमने हBO यहां पर लिखा है जो हमारा कंटेंट और बोल टैग को क्लोज कर दिया है हम लोग ऐसे जरूरी नहीं है यहां पर हम लोग अपना मन चाहां कंटेंट लिख सकते हैं तो इस प्रकार से कुछ एक्जांपल संदें यहां पर देखा जिसके थूर्ण हो अच्छे से समझे और टैग्स ओपन होता है और क्लोज होता है तो यह तो सिंगल टैग्स अब ना पिर उसको बोला जाता है या फिर सिंगल टाइग को बोला जाता है जैसा भी आएगा अगर या तो सिंगल टैग पूछ लेता या फिर अलग अलग और पर करती इंटरनेट पर अलग तो दोनों तीनों हम लोग को पता होना चाहिए कि क्या क्या उसको बोलते हैं तो या तो सिंगल टेक्स पूलेंगे या फिर सिंगल इसका मतब ब्रेक लाइन जैसे हम लोग प्रोग्रामिंग इन सी में यूज़ करते से स्लैश एंट फिर यहां पर यूज़ करतें निव लाइन के लिए बियर स्टैंट फॉर ब्रेक लाइन फेल फ्रेक्स तर लाइन उप तो कोड जो भी कोड हम लोग लिखेंगे उसकी लाइ इस टैक इस यूज़ टो पूट लाइन अक्रॉस सब्सक्राइब इस टैप की अगर लाइन हम लोग को ले क्या नहीं है तो हर टैक्स का अलग-अलग इफ्रेक्ट होता है अलग-अलग टास्ट होता है वैसे ही वह परफॉर्म करता है तो यह था HTML टैक्स के बारे में लोग ने जानकारे लिए कि अध्ये अध्यें में जो इसंटेक्स हमने यहां पर देखा जितने प Administrator हम लोग लगातें हैं ठीक है इस हünd मल वैब डॉक्य कि मेन सब में सेंसिलु तोफ। होता है अध्य कोई बी अलग अलग-शिंटेक्स नहीं बस एंट्रीबूट्स यहां पर ऐंट होते हैं कुछ इन के चाम अलग इन ज मोख जाते हैं के लावा और कोई दूसरा को इस दुन के अछे HTML Attribute HTML Attribute special words which provide additional information about the elements और Attribute are the modifier of the HTML element है HTML जो attributes यूज करता है वो एक special words होते हैं तिक है जो उस टैग के साथ मिलके उस टैग में कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं ठीक है जैसे मान के चलो कलर है कि या फिर जो पोजिशन है लेफ्ट राइट टॉप लेफ्ट इस टैप का जो इस टैप से लगाया जाते हैं तो इसना कुलर कि टैप का है पूर्ट है ग्रीं तरह हम लोग लिखना यह नॉर्मली वह बलाक कलर मी आएगा लेकिन अगर हम लोग उसको रेड कलर में करना है तो उसके लिए एक एट्रिब्यूट हम लोग का जाहिए है ? तो कै हम लोग वहाँ पर क्या करेंगे किसी भी टैक के साथ में स्ट के साथ में हम लोग एट्रिबैड करें मतल्www टैग की प्रॉपर्टीज होगी ठीक है इच एलिमेंट और टैक कैन एट्रिबूट्स विच डिफाइब आप टेट एलिमेंट तो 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 वह क्या डिफाइन करेगा उसका बीहेवियर डिफाइन करेगा इस एक ग्याइट एक ट्रिबूट्स शूड ऑल्वेस भी अप्लाइट विट श्टार्ट टैग को हम लोग हमेश्था कहां पर अप्लाई करेंगे स्टार्टिंग ने मतलब जो ओपनिंग टैग होगा उसको अप्लाई करेंगे कि फिर उसके बाद एट्रिब्यूट शूद आलवेज भी अप्लाइड विट इट्स नेम एंड वैल्लीव के जो भी अट्रिब्यूट हम लोग उसको उसके नेम के तुरू हम लोग लिखेंगे और जो लिखेंगे जो भी अट्रिब्यूट हम लोग को लिखना पड़ेगा मतलब के सेंसिटी होता है स्मॉल में होगा तो स्मॉल में लिखना पड़ेगा क्यापिटल्स नोग तो दिस्लें तो जनरल यहां पर जो डग्लू 3C ने किया है वह लोगर केस में ही अधिने बिदाइक जितने बिद्धेइड करेंगे वहां पर लोगर केस में सारे अथ्रिब्यूट्स हम लोग कि यू के एंड मल्टिबार अट्रिबूट सिन वन एस्टेमल एलिमेंट बट नीट टो गिव स्पेस बिट्विन टू एट हम लोग एक या एक से ज्यादा भी एट्रिब्यूट्स हम लोग से एक सिंगल टैग में यूज कर सकते हैं यहां पर हम लोग इसका सिंटेक्स देख लेते हैं यहां पर हम लोग लिखे हैं यहां पर जो हम लोग का टैग है इसको हम लोग टैग वी पूरा इस ओपनिंग टैग के अंदर में हम लोग यहां पर लगा है तरफिंग है और बीदिंग के बाद हम लोग यहां कंटेंट लिखे और अपर लोग अपर क्लोॉस के लिख सिंपल सा होगा उसमें कोई भी कि नहीं होगा जो भी एक्जांपल देखते हैं तो यह हमारा जो स्ट्रक्चर है वो हमने यहां पर फॉलो किया सिस्के बढ़ा लिखा उसके बाद है लिगा के लिए तो यहां पर तैल क्लोज कर दिये ध्यूंक्या वहता है वह जो कि पैरागराफ टैग के अंदर मैंने यहां पर स्टायल करके एक एक डिब्यूट लिया style इक्वल्टू और यहां पर हाइट इक्वल टू फिफ्टी पी एक्स मतलब फिफ्टी पिक्सर्स का हाइट रहेगा कलर उसका ब्लू रहेगा इट विल एड़ स्टाइल प्रॉपर्टी एलिमेंट यह हमारा कंटेंट है और मैंने यहां पर पी को क्लोज कर दिया फिर उसकी बाद एक और परग्राफ टैग लिया यहां पर स्टाइल एक्वल टू कलर रेड मैंने ले लिया तो कि स्टाइल हमारा एट्रिब्यूट है और प्रॉपर्टी इस एक हमने क्या देट यहां पर यहां पर क्या करेगा जो फर्स्ट आला है यहां पर जो यह कंटेंट हमने लिखा है उसका हाइट रहेगा 50 पिक्सल का हाइट रहेगा और कलर रहेगा ब्लूव एक हाइट क्या रहाएगा फिफ्टी पी एक्स ठीक है पिक्सल की बात कर रहे हैं तो यहां पर अगर इसका एट्री आउट्पूट देखो कुछ उस प्रकार का आउट्पूट हम लोगों मिलेगे मतब यह हमारा क्या है एच वन टैग है यह वाला ठीक है यह स्टाइल एक बोल्ड में होता और बड़ा बड़ा सा दिखता है है यह दिखा जो हमने पारेग्राफ रहा है और यहां पर हम लोग एट्रिब्वूट सेट किये हैं है इक तो यहां पर एक सकते हैं जो हाइट है आप यहां पर कोई भी कलर अप्लाई नहीं किये तो बैडिफॉल ब्लैक करोता है कलर होता है अगर हम लोग वहां पर color define करते हैं अलग से तो उस color में हम लोग text मिल जाता है next में हम लोग यहां पर color to red हम लोग दिये style equal to color red ठीक है तो यहां पर जो हमारा content है वो red color में दिख रहा है तो इस प्रकार से हम लोग attributes का use करके ठीक है हम लोग अपने content में कुछ changes कर सकते हैं कलर करना है पोजिशन चेंज करना है हाइट देना विट्थ देना है यह सारी चीज़ें हम लोग attributes को यूज करके कर सकते हैं जो attributes होता है हमेशा opening tag में लगाया जाता है यह opening टैग है यहां से यहां तक लगा हुआ है जो हमारा एट्रिब्यूट है और यह अपना इफेक्ट इसमें दिखाएगा इस content पर दिखाएगा जो भी content हम लोग यहां भी लिखेंगे ठीक है उसी पर इफेक्ट दिखाएगा तो यह था attributes